Hey guys, Infinex, भले ही आपने इस कंपनी का स्मार्टफोन यूज नहीं किया होगा लेकिन स्मार्टफोन की ये दुनिया में आपने ये नाम जरूर सुना होगा 2024 में ये कंपनी एक बहुत ही बहतरीन फॉन लॉंज करने वाली है जिसका नाम है Infinex Note 15 Pro सुनने में आया है कि ये फॉन iPhone की तरह दिखने वाला है और एक और चीज भी है कि iPhone के color combination की तरह ही इस फॉन में भी color आपको देखने को मिलने वाले है तो हम बात करने वाले है इस वीडियो में Infinex Note 15 Pro के full specification के बारे में और हाँ दोस्तो प्रोसेसर के मुकाबले में भी बाकी के smartphone को ये phone टकर दे सकता है तो इस वीडियो को पूरा देखना चैनल कभी तक सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब कर देना और बेल वाला आइकन को अल पर प्रेस जरूर करना बढ़ते हैं वीडियो की तरफ फर्स्ट अफॉल बात करते हैं इस phone की display के बारे में 6.6 inch की super amoled display 16 million color के support के साथ आपको इस phone में देखने को मिल जाएगी 120 hertz के refresh rate के साथ और इस phone के अंदर dolby vision का support भी display में देखने को मिलेगा और dolby vision का support है इसका मतलब based color combination आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं मेरे दोस्तों इस phone के cameras के बारे में back में आपको triple camera setup देखने को मिल जाएगा 200 megapixel का OIS camera देखने को मिल जाएगा जो के 8K video recording करके आपको देगा 42 megapixel का ultra wide camera 12 megapixel का micro lens camera देखने को मिल जाएगा selfie camera की में बात करूँ तो इस phone के अंदर आपको 32 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा जो के 1080p का video record करके देगा and AI face beauty होगी इसका मतलब आपकी जो selfie होगी ना बहुत ही खुबसूरत आएगी अब इसके performance के बारे में बात कर लेदे हैं MediaTek Diamond City 1200 के chipset के साथ ये phone work करेगा Out of the box ये phone Android 14 पे available देखने को मिल जाएगा In display finger pit sensor होगा और stereo speaker इस phone में देखने को मिल जाएगा यानि कि sound system भी बहुत ही मज़ेदार होगा अब बात करते हैं इस phone की battery के बारे में 5500 mAh की bigger battery इस phone में आपको देखने को मिल जाएगी और इस battery को charge करने के लिए 80W का fast turbo charger देखने को मिल जाएगा और एक और मज़ेदार बात 2 days का इसमें battery backup भी देखने को मिल जाएगा अब मैं इस phone की release date के बारे में बात करूँ तो वीडियो के first में ही आपने देख लिया होगा 2024 के first year second month में ये phone आने वाला है network connectivity की बात करो तो 5G के all band support देखने को मिल जाएगे इस phone के अंदर अब इस phone की price के बारे में मैं बात करूँ तो 30K से लेकर 40K तक ये phone आपको देखने को मिल जाएगा मेरे दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट सेशन में जरूर बताना जितना हो सके वीडियो को सेर करना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों